नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपके लिए एक अच्छा और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर के आई हूँ। उस टॉपिक का नाम है उच्च न्यायालय HIGH COURT. पहले के वीडियोस में हमने उच्चतम न्यायालय के बारे में पढ़ा था, आज हम उच्च न्यायालय के बारे में पढ़ेंगे और जो कंपटीशन एग्जाम्स के दृष्टिकोण से भी काफी लाभदायक है विद्यार्थियों। देखिए क्या होता है उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय से संबंधित कौन कौन से घटक महत्वपूर्ण माने जाते हैं। देखिए उच्च न्यायालय की बात करें हम तो उच्च न्यायालय का उल्लेख भारतीय संविधान के भाग 6 में है। उच्चतम न्यायालय का उल्लेख की बात करें तो भाग 5 में है, जबकि उच्च न्यायालय की बात करें तो उच्च न्यायालय का उल्लेख भारतीय संविधान के भाग 6 में अनुच्छेद 214 से लेकर 237 तक जो उल्लेख मिलता है वो उच्च न्यायालय का मिलता है। उच्च न्यायालय की आगे की अगर हम बात करें विद्यार्थियों तो अनुच्छेद 214 में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा। अनुच्छेद 214 कहता है कि प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा। ठीक है विद्यार्थियों, उसके बाद अनुच्छेद 216 कहता है, अनुच्छेद 216 कहता है कि प्रत्येक राज्य में जो उच्च न्यायालय होगा, उच्च न्यायालय में एक न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीश होंगे। ये बात कहता है विद्यार्थियों अनुच्छेद 216। आपको ये पता होना चाहिए हमारे भारतीय संविधान में सातवां संविधान संशोधन हुआ विद्यार्थियों। कौन सा? सातवां संविधान संशोधन हुआ 1956 में, और इस सातवें संविधान संशोधन में कहा गया कि दो या दो से अधिक राज्यों का एक उच्च न्यायालय हो सकता है। कुल मिलाकर प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय हो ऐसा जरूरी नहीं है, दो या दो से अधिक राज्यों का भी एक उच्च न्यायालय हो सकता है। ये बात कही सातवें संविधान संशोधन 1956 में, और इसी के तहत हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 231 में भी इस बात का विधान किया गया है कि दो या दो से अधिक राज्यों का एक उच्च न्यायालय होगा। तो ये तीन अनुच्छेद उच्च न्यायालय में सबसे इम्पोर्टेंट माने जाते हैं विद्यार्थियों। अनुच्छेद 214 कहता है प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा।
अनुच्छेद 216 कहता है कि उच्च न्यायालय का गठन एक मुख्य न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीशों से मिलकर होगा। इसके अलावा अनुच्छेद 231 कहता है कि दो या दो से अधिक राज्यों का एक उच्च न्यायालय हो सकता है। ठीक है विद्यार्थियों, उसके बाद आती है कि उच्च न्यायालयों की संख्या वर्तमान में कितनी है। तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, उच्च न्यायालय की संख्या की अगर हम बात करें तो उच्च न्यायालय समस्त भारत में वर्तमान में है विद्यार्थियों 25। कितने हैं? 25। जनवरी 2019 से पहले उच्च न्यायालयों की संख्या थी 24 और 1 जनवरी 2019 से 25वां उच्च न्यायालय बना विद्यार्थियों आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय। आंध्र प्रदेश में देश का 25वां उच्च न्यायालय स्थापित किया गया विद्यार्थियों। तो आंध्र प्रदेश 25वां है। और एक बात ध्यान रखना विद्यार्थियों कि हमारे भारत में 7 केंद्र शासित प्रदेश है और जो राज्य है 7 केंद्र शासित प्रदेशों में से केवल दिल्ली ही एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है, दिल्ली ही एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर 1966 में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। तो क्या देखा आपने कि वर्तमान में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, उच्च न्यायालयों हाईकोर्टों की संख्या 25 है, पहले 24 थी। 1 जनवरी 2019 से आंध्र प्रदेश में एक नया उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसी के साथ हमारे देश में कुल उच्च न्यायालयों की संख्या हो गई है विद्यार्थियों 25। ठीक है, इसमें यह भी ध्यान रखना है कि जो हमारे देश में 7 केंद्र शासित प्रदेश हैं, उन 7 केंद्र शासित प्रदेशों में से केवल एक केंद्र शासित प्रदेश ऐसा है जहां पर HIGH COURT है, वो है दिल्ली, जहां पर 1966 में HIGH COURT की स्थापना की गई। तो ध्यान रखना 24 उच्च न्यायालय राज्यों में है और एक उच्च न्यायालय केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में स्थित है और टोटल मिलाकर के 25 उच्च न्यायालय हमारे भारत में स्थित है। उसके बाद आता है कि हमारे, आपने देखा अनुच्छेद 231 ये कह रहा है कि दो या दो से अधिक राज्यों का भी एक उच्च न्यायालय हो सकता है। तो हमारे देश में कई ऐसे HIGH COURT है जिनकी अधिकारिता केवल उनके राज्य तक ही सीमित नहीं है विद्यार्थियों। देखो, मुंबई HIGH COURT केवल अपने राज्य से संबंधित ही नहीं है, कोलकाता, गुवाहाटी, चंडीगढ़ जैसे पंजाब और हरियाणा, पंजाब और हरियाणा दोनों का एक ही उच्च न्यायालय है, वो क्या है? चंडीगढ़ उच्च न्यायालय। वैसे ही उत्तर पूर्वी राज्यों का भी एक ही न्यायालय था, गुवाहाटी। बाद में जाकर के राज्यों ने अपने अलग से HIGH COURT बना लिए, लेकिन पहले जो थे ये गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंदर ही आते थे। तो ध्यान रखना, मुंबई, कलकत्ता, गुवाहाटी और चंडीगढ़ ये ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनकी अधिकारिता उनके राज्यों तक ही सीमित नहीं है। अब बात आती है उच्च न्यायालयों का गठन कैसे होता है। तो विद्यार्थियों ध्यान रखना, गठन की बात आती है अनुच्छेद 216 में। अनुच्छेद 216 में कहा गया है कि उच्च न्यायालय का निर्माण एक मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों से मिलकर के होगा और राष्ट्रपति समय समय पर कभी भी इनकी संख्या में कमी और बढ़ोतरी कर सकता है। ठीक है, अब बात ये आती है कि उच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है उसकी नियुक्ति कौन करता है। तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, चाहे उच्चतम न्यायालय हो चाहे उच्च न्यायालय हो, दोनों के न्यायाधीशों की नियुक्ति का काम कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करने में उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और 4 कॉलेजियम जो बना हुआ होता है न्यायाधीशों का, उनसे सलाह और परामर्श करके उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को चुनता है। कुल मिलाकर के बात यह है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को चुनने में राष्ट्रपति कॉलेजियम प्रणाली का सहारा लेता है और उनका जो निर्णय होता है उसी के आधार पर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है और वहां के संबंधित राज्यपाल से भी सलाह करता है न्यायाधीशों को चुनने में। कौन? राष्ट्रपति। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अब बात आती है उसमें योग्यता क्या होनी चाहिए। तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, वो भारत का क्या होना चाहिए? नागरिक होना चाहिए। भारत का नागरिक होने के साथ साथ वो 10 वर्ष तक क्या रह चुका हो? अधिवक्ता रह चुका हो, या उसको क्या हो चुका हो, उसने 5 वर्ष तक किसी भी न्यायालय में अगर उसने क्या कर रखा हो, उसको क्या हो, न्यायाधीश होने का क्या कर रखा हो, उसको एक्सपीरियंस हो, कार्य अनुभव हो, तो उसे उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनाया जा सकता है। तो ये उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता है। अब बात आती है आयु सीमा की, तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, अगर आपसे पूछ लिया जाए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की आयु सीमा, तो ध्यान रखनी है 65 वर्ष। और अगर आपको HIGH COURT उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की आयु सीमा पूछ ले तो आपको करनी है विद्यार्थियों 62 वर्ष। ध्यान रखना, 65 वर्ष सुप्रीम कोर्ट, HIGH COURT 62 वर्ष, दोनों में डिफरेंस बहुत ही इजी है, बट ये एग्जाम में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एग्जाम में कंफ्यूज ना हो, इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें इसको अच्छे से समझना होगा ताकि कंफ्यूजन नहीं रहे। कई बार इजी क्वेश्चन हम गलत कर जाते हैं, तो ध्यान रखना है। अगर आपसे सुप्रीम कोर्ट पूछ ले तो आयु सीमा 65 वर्ष करनी है, और अगर आपसे HIGH COURT पूछ ले तो आपको आयु सीमा विद्यार्थियों 62 वर्ष करनी है। अब बात आती है शपथ की, तो ध्यान रखना, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाता है राज्यपाल। कौन दिलाता है? राज्यपाल। और अन्य न्यायाधीशों को शपथ दिलाता है मुख्य न्यायाधीश। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलवाता है राष्ट्रपति, जबकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाता है राज्यपाल। ध्यान रखना है। नियुक्ति की बात करें तो दोनों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, चाहे वो उच्चतम न्यायालय हो चाहे वो उच्च न्यायालय हो। लेकिन अगर बात शपथ की आए तो ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों को शपथ दिलाता है राष्ट्रपति, जबकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ दिलाता है राज्यपाल। तो शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल दिलाता है। अब बात आती है उच्च न्यायालय में कई बार ये होता है कि न्यायाधीशों की संख्या में कमी पड़ जाती है, कई बार मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित रहता है, तो इसके लिए भी हमारे संविधान में प्रावधान किया गया है। हमारे संविधान में अतिरिक्त न्यायाधीश की, कार्यकारी न्यायाधीश की और सेवानिवृत्त न्यायाधीश की व्यवस्था की गई है। वो क्या है? अनुच्छेद 224 में कहा गया है अतिरिक्त न्यायाधीश। किसकी बात कही गई है? अतिरिक्त न्यायाधीश की बात कही गई है। मान लो अगर उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या क्या हो, न्यायाधीशों की संख्या कम हो और कार्य की अधिकता हो, तो किसी भी न्यायाधीश को 2 वर्ष के लिए अतिरिक्त न्यायाधीश का पद दिया जाता है। बाद में उसको परमानेंट या स्थायी भी किया जा सकता है, लेकिन अतिरिक्त न्यायाधीश का प्रावधान उच्च न्यायालयों में हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 224 में देखने को मिलता है। उसके बाद आता है कार्यकारी। कार्यकारी का उल्लेख है अनुच्छेद 223 में।
क्या मतलब है इसका? यहाँ पर मतलब है, मान लो मुख्य न्यायाधीश का जो है वो अनुपस्थित हो या किसी कारणवश वो न्यायालय में नहीं आ पा रहा है या उस पर महाभियोग का आरोप है, तो किसी भी कारणवश अगर मुख्य न्यायाधीश अपने कार्य को नहीं कर पा रहा है तो उस समय कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति की जा सकती है राष्ट्रपति जी के द्वारा। इसका उल्लेख हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 223 में देखने को मिलता है। तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, उच्च न्यायालयों में कार्यकारी न्यायाधीश का उल्लेख अनुच्छेद 223 में, अतिरिक्त न्यायाधीश का उल्लेख अनुच्छेद 224 में और सेवानिवृत्त न्यायाधीश का उल्लेख जो है हमारे भारतीय संविधान में कहा गया है कि अगर मान लो कार्यभार ज्यादा है तो जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश हो चुके हैं उनको भी वापस जो है न्यायालय में बुलाया जा सकता है, न्यायाधीश के पद पर उनको नियुक्त किया जा सकता है। तो विद्यार्थियों, उच्च न्यायालय में कई न्यायाधीश आपको देखने को मिलेंगे, अतिरिक्त न्यायाधीश, कार्यकारी न्यायाधीश और सेवानिवृत्त न्यायाधीश। उसके बाद आता है स्थानांतरण। स्थानांतरण का मतलब है, आप ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के स्थानांतरण की बात ही नहीं आती, लेकिन उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का स्थानांतरण एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में किया जा सकता है। तो स्थानांतरण का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 222 में हमें देखने को मिलता है। देखो विद्यार्थियों, आपको उच्च न्यायालय के टॉपिक्स अगर हम प्रीवियस पेपर्स को उठा करके देखें तो अनुच्छेदों से संबंधित क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे गए हैं। जैसे आपके ये वाला स्थानांतरण वाला क्वेश्चन पूछा गया है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के स्थानांतरण का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है। तो ध्यान रखना विद्यार्थियों, अनुच्छेद 222 में इस बात का उल्लेख देखने को मिलता है। आपसे पूछ ले अतिरिक्त न्यायाधीश का उल्लेख अनुच्छेद 224, कार्यकारी न्यायाधीश का उल्लेख अनुच्छेद 223, अनुच्छेद 214 प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा, अनुच्छेद 216 उच्च न्यायालय में एक न्यायाधीश और एक अन्य न्यायाधीश होंगे, अनुच्छेद 231 दो या दो से अधिक राज्यों में एक उच्च न्यायालय भी हो सकता है। तो ये सारे अनुच्छेदों सहित आपको उच्च न्यायालय याद करना है विद्यार्थियों। आगे के वीडियोस में हम उच्च न्यायालय क्या कार्य करता है, उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में कौन कौन से कार्य आते हैं, इन सब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आज के वीडियो में जो मैंने आपको बताया उसको ध्यान रखना है। जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, एक तो 25वां उच्च न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया, 1 जनवरी 2019 को आंध्र प्रदेश में स्थापित किया गया। राज्यों में कितने न्यायालय हैं? 24। एक कहाँ पर है? एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में स्थित है। ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है। आगे के वीडियोस में हम पढ़ेंगे उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में कौन कौन से पावर आते हैं। विद्यार्थियों, इसी के साथ मेरे Nav Bharti study circle channel को लाइक करें, शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें ताकि आगे भी मैं आपके लिए इसी तरह वीडियो बनाती रहूं। विद्यार्थियों, धन्यवाद।